ये प्रक्रिया जो हमने अब शुरू की है, जिसे हम शिवांग कह रहे हैं, अंग मतलब हिस्सा, यानि शिव का एक हिस्सा, आप उनका एक हिस्सा हैं, तो स्रिष्टी करता का एक हिस्सा होना, ये रूपांतरन की यात्रा, स्रिष्टी का एक हिस्सा होने से लेकर, स्रिष्टी करता का एक हिस्सा होने तक की है, ये ऐसी चीज है, जो हम सभी में समाई हुई है, ना सिर्फ इंसानों का, बलकि हमारे आसपास जीवन के हर रूप का भी वही स्त्रोथ है, लेकिन हमारे पास जो सबसे बड़ा अफसर है, या जो सबसे बड़ी चुनाती है, हमारे जीवन में जो सबसे बड़ी संभावना है, वो ये है कि हमारे अंदर उसका अनुभव करने की शमता है। हम उसे एक चेतन प्रक्रिया में बदल सकते हैं। कोई भी दूसरा जीव ये नहीं कर सकता। कोई भी अन्य प्राणी हालां कि वो भी उसी से बने हैं। लेकिन वो कभी ये नहीं जान सकते कि वो उस से बने हैं। लेकिन अगर आप अपने दिल में भक्ती की अगनी प्रजवलित कर लें, तो आप यहां धर्ती के एक टुकडे की तरह नहीं जीएंगे, बलकि आप यहां शिव के एक अंग या हिस्से के रूप में जीएंगे। तो मैं चाहता हूँ कि एक भक्त के रूप में आप अपने आस पास की हर चीज के प्रती एक नए स्तर की संवेधन चीलता पैदा करें। मैं चाहता हूँ कि आप इस नए स्तर की संवेधन चीलता की संस्कृती लाएं और भक्ती सबसे खूब सुरत और आकर्शक चीज बन जानी चाहिए, यह हमेशा से रही है। इंसान का दिल इसी चीज की इच्छा रखता है, ये बिना किसी वज़े से प्रज्वलित रहना चाहता है, अगर ये बिना किसी वज़े से प्रज्वलित नहीं है, तो आप इसे हॉर्मोन्स की मदद से प्रज्वलित करेंगे, अगर भक्ती नहीं है, तो आप किसी से लगाव कि बुरी तरह से कोशिशें करते रहेंगे। अगर भक्ती है, तो आप देखेंगे, कि आप जो भी चाहते हैं, वो आपके अंदर ही हो रहा है। सबसे खुबसूरोच चीजें आपके अंदर ही हो रही हैं। आस-पास किसी चीजें को खोजने के लिए समय ही नहीं हैं। क्योंकि आपके अंदर ही इतना कुछ हो रहा है। यह अच्छा होगा कि आप कुछ साल साधना करें और वैसी भक्ती पैदा करें। जिसका मतलब है आपके अंदर पूरा संतुलन। जब आप एक भक्त होते हैं, तो आप समपूर्ण संतुलन में होते हैं। क्योंकि भक्ती आप में वो आयाम पैदा करती है, यह एक चरम प्रक्रिया लगती है। भक्ती या भक्त, एक चरम पंत्थी है, जो किसी के किलाफ नहीं है। हमें ऐसे लोगों की जरूरत है, फिल्हाल हम ऐसे चरमपंथी तयार कर रहे हैं, जो हमेशा किसी के खिलाफ होते हैं, मैं चाहता हूँ कि आप बस कल्पना करें। उग्रवादियों जैसे लोग, जो इस धर्ती पर तभाई मचा रहे हैं, लेकिन उनमें एक आयाम है, जो बहुत मूल्यवान है, वो ये है, कि वो उस चीज के लिए मरने के लिए तयार हैं, जिसे वो कीमती मानते हैं, ये एक माहान गुण हैं, लेकिन वो किसी के खिलाफ हैं, यही एक मात्र समस्या है मान लीजिये उनका कोई दुश्मन नहीं होता मान लीजिये आपका कोई दुश्मन ना हो और आप में दुश्मन बनाने की शमता भी ना हो पर आप चरमपंती हो तो आप एक शांधार तीवर इंसान होंगे है न एक बहुत ही तीवर और शानदार जीवन होंगे आप अगर आप बस इतना करें कि अपने अंदर कोई दुश्मन न बनाए अगर आप कोई दुश्मन नहीं बनाते और आप एक चरमपंथी हैं तो ये जीने का जबरदस्त तरीका है क्योंकि आप एक तीवर जीवन जीएंगे पूरी तरह से तीवर जब आप किसी चीज के खिलाफ नहीं होते और किसी चीज के साथ भी नहीं होते बस एक चरमपंथी तो आप जीवन के जबरदस्त अंश होंगे झाल